Hello friends, welcome back our channel SR study solution. आज की इस वीडियो में हम the Mill On The Floss की समरी के बारे में जानेंगे, जो कि George Eliot के द्वारा रिटन है। समरी को जानने से पहले हम इसके मेजर करैक्टर्स के बारे में जान लेते हैं, ताकि आगे समरी में आपको कोई डाउट ना रहे। सबसे पहला करैक्टर हमारे पास आता है मैगी टुलीवर का, जो कि हीरोइन है इस नॉवल की, या यूँ कहें तो प्रोटैगनिस्ट है नॉवल की। और फिर टॉम टुलीवर आता है, जो कि मैगी का भाई है। और फिर मिस्टर टुलीवर आते हैं, जो कि मैगी के पिताजी हैं, मैगी और टॉम के। और मिसेस टुलीवर वो है मैगी और टॉम की वो माँ है। और फिलिप बेकम आते हैं फिर हमारे, जो कि टॉम का क्लासमेट है और मैगी से प्रेम करता है, यानी कि मैगी का शूटर है। और इस मैगी का एक और प्रेमी है जो कि स्टीफन गेस्ट है। पहले मैगी फिलिप बेकम के साथ लव करती है और उसके साथ भाग जाती है, और उसके बाद फिर ये स्टीफन गेस्ट और मैगी आपस में लव करते हैं और फिर यह स्टीफन गेस्ट के साथ भाग जाती है। आगे की समरी बहुत ज़्यादा मज़ेदार है, लेकिन यहाँ हम एक बार करेक्टर ही डिस्कस करेंगे। और जो ल्यूसी डीन है वो टॉम और मैगी की कज़न है। और एक बात और यह मानी जाती है कि वो जो ल्यूसी डीन है उसकी स्टीफन गेस्ट के साथ सगाई हुई हुई है। यहाँ हम आगे की समरी जानने से पहले एक बार बिल्कुल शॉर्ट समरी आपको बता देते हैं, ताकि आपको आगे की समरी समझने में आसानी रहे। जो मैगी और टॉम टुलीवर हैं वो आपस में दोनों भाई बहन हैं ही, और इन दोनों का आपस में गहरा संबंध है, ठीक है। और मिस्टर टुलीवर और मिसेस टुलीवर ये दोनों टॉम और मैगी के माता पिता हैं। इनको हम समरी में डिस्कस नहीं करेंगे, क्योंकि जो हम क्वेश्चन करेंगे या फिर यूँ कहें कि समरी करेंगे तो इनमें मिस्टर टुलीवर और मिसेस टुलीवर का कोई ज़्यादा रोल नहीं है। बस आपको बताने के लिए कि मिस्टर टुलीवर और मिसेस टुलीवर इन दोनों मैगी टुलीवर और टॉम टुलीवर के माता पिता हैं, इसलिए ही इन करैक्टर्स को हमने नोट किया है। फिर है फिलिप बेकम, जो कि टॉम का क्लासमेट है और मैगी का शूटर है, यानी कि मैगी से प्रेम करता है और मैगी को पाना चाहता है। लेकिन जो मैगी है वो इस फिलिप बेकम से कुछ समय तो लव करती है, लेकिन फिर वो स्टीफन गेस्ट के साथ लव में आ जाती है, लेकिन ये आखिर में स्टीफन गेस्ट को भी छोड़ देती है। और जब मैगी अपने समाज में वापस आती है तो मैगी को समाज वाले एक्सेप्ट नहीं करते, उसे कुछ समय के लिए बहिष्कृत कर दिया जाता है। यहाँ तक कि मैगी का भाई टॉम टुलीवर भी उसे एक्सेप्ट नहीं करता और उसे चले जाने के लिए कहता है। लेकिन जो ल्यूसी डीन है, जो टॉम और मैगी की कज़न है और फिलिप बेकम है, उसे माफ़ कर देते हैं। बाद में फिर जो मैगी का निष्कासन है, यानी कि मैगी को कुछ समय के लिए जब निकाला गया था, उसका वो समय समाप्त हो जाता है और मैगी वापस आ जाती है जब नदी में बाढ़ आती है। मैगी को याद आता है कि उसका भाई टॉम मील में अकेला है और जो मील है वो नीचे के इलाके में स्थित है। वह एक किश्ती लेकर बाढ़ से संघर्ष करती हुई टॉम को बचाने के लिए निकल जाती है। बाद में फिर मैगी और टॉम का समझौता हो जाता है और वे दोनों एक दूसरे को आलिंगन में लिए डूब जाते हैं। तो ये इस नॉवल की शॉर्ट समरी थी और आपको यह भी समझ आ गया होगा कि इस नॉवल का नाम the Mill On The Floss क्यों पड़ा, क्योंकि द मिल तो हो गई चक्की और ऑन the floss, floss एक रिवर का नाम है, रिवर के पास एक चक्की है, इसलिए the Mill On The Floss. आइए अब हम the Mill On The Floss की रिटन समरी के बारे में जानते हैं। Maggie Tulliver is the central character in the novel The Mill On The Floss. Maggie Tulliver central character है the Mill On The Floss की। She is one of the great heroines created by George Eliot. It is impossible to read The Mill On The Floss without identifying with Maggie. Mill on the Floss को पढ़ना मुश्किल हो जाता है मैगी को जाने बिना। So she is the unifying principle of the novel The Mill On The Floss. इसलिए वह एक यूनिफाइंग प्रिंसिपल है the Mill On The Floss novel की। ध्यान रहे, यदि आपके एग्जाम में मैगी का करेक्टर स्केच पूछ ले या फिर tragic ending of the Mill On The Floss पूछ ले या the Mill On The Floss as a great flawed novel पूछ ले या फिर इसकी समरी पूछ ले, इसके लिए ये एक आंसर ही आपको लिखना है जो अब हम आपको करवा रहे हैं। इन सारे क्वेश्चनों का हमने एक आंसर बना दिया है आपके लिए, ताकि आपको अलग-अलग आंसर लर्न करने ना पड़े।
तो वीडियो को बहुत केयरफुली देखिएगा और समझिएगा। फिर आगे हमारा है Maggie's character is based on George Eliot's own life, यानी कि जो मैगी का करेक्टर है वो जॉर्ज इलियट की स्वयं की लाइफ पर बेस्ड है। In her childhood Maggie is a plain looking and awkward girl, यानी कि अपने बचपन में मैगी बिल्कुल साधारण और अजीब सी दिखती थी। She has long hair which constantly comes over her eyes and face. Maggie के जो बाल हैं वो बड़े हैं और उसके चेहरे और आँखों पर आते हैं। She loves her brother Tom deeply. वह अपने भाई टॉम से बहुत प्यार करती है। Maggie has been assigned a tragic role in the novel. Maggie tragic role निभाती है नोवेल में। She grows up into a tall charming lady. बड़ी होने पर वह लंबी और सुंदर युवती बन जाती है। Because of her beauty and charm who come in contact with her at once fall in love with her. जो the the errors to lead her doom. लेकिन मैगी जो है वो गलत चुनाव करती है और उसकी यह गलती उसे विनाश की ओर ले जाती है। She succumbs to the temptation and falls in love with Stephen Guest. वह लालच में फंस जाती है और स्टीफन गेस्ट से प्यार कर बैठती है। That is why Maggie has to face a lot of miseries. इसके लिए मैगी को बहुत दुखों का सामना करना पड़ता है। Maggie again makes a wrong choice when she decides to leave Stephen Guest and return to Saint Ogg's. Maggie एक बार दोबारा फिर गलती करती है जब वह स्टीफन को त्याग कर सेंट ओग वापस लौट आती है। सेंट ओग क्या है? सेंट ओग उस जगह का नाम है जहां ये टुलीवर फैमिली रहती है, यानी कि मैगी टॉम रहते हैं। She should have realised that she had eloped with Philip also and returned without marrying him.
मैगी को यह महसूस करना चाहिए था कि वह फिलिप के साथ भी भाग गई थी और बिना उससे विवाह किए ही वापस वह लौट आई थी। Maggie is a victim of social oppression. Maggie सामाजिक दमन का शिकार हो जाती है। Tom rudely refuses to let Maggie meet Stephen. Tom बहुत बुरी तरह से मैगी को स्टीफन से मिलने के लिए कठोरता से मना कर देता है। Had Maggie been allowed to marry the Stephen, perhaps what would have happened to her would have been difficult, but she is ostracized from society. यानी कि had Maggie been allowed to marry, यानी कि मैगी को स्टीफन के साथ विवाह करने की आज्ञा दे दी जाती, perhaps what would have happened to her have been difficult, तो शायद उसके साथ घटने वाली घटनाएँ भिन्न होती। But she is ostracized from society, लेकिन उसे समाज से ही निकाल दिया जाता है, बहिष्कार कर दिया जाता है। She is considered a disgrace to the Tulliver family and the entire Saint Aug. उसे टुलिवर फैमिली और पूरे सेंट ओंग पर एक कलंक समझा जाता है। Maggie abandons Stephen. Maggie Stephen को त्याग देती है। But her sacrifice has no effect on the society. लेकिन उसके त्याग का समाज पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। Maggie's tragedy occurs because of her youth and inexperience. Maggie की ट्रेजेडी उसकी युवा अवस्था एवं अनुभवहीनता के कारण घटित होती है। Many factors have a tragic effect in this novel. बहुत से ट्रेजिक इफेक्ट हैं जो इस नोवेल में हमें दिखाए गए हैं। The tragedy of Maggie's is a tale of missed opportunities. Maggie की ट्रेजेडी खोए हुए अवसरों की कहानी है। The Mill On The Floss is a moral novel. The Mill On The Floss एक प्रकार से एक नैतिक नोवेल है, उपन्यास है। The novelist's grave moral sense compels her to punish both Maggie and Tom.
नॉवेलिस्ट की गंभीर नैतिक भावना उसे मजबूर करती है कि वह मैगी और टॉम दोनों को सजा दे। Maggie is punished for her emotional nature and habit of acting without thinking. Maggie को उसके इमोशनल नेचर और बिना सोचे समझे काम करने की आदत के लिए सजा दी गई। Tom has been punished for his pride and habit of always thinking he is right. और जो टॉम है उसको उसके घमंड, जिद्दीपन और अपने आप को ही सही समझने की आदत के कारण सजा दी गई। The death of Tom and Maggie in the novel is a form of poetic justice which means that a wrong must be punished. यानी कि जो डेथ है टॉम और मोगी मैगी की इस नोवेल में वो एक प्रकार से पोइटिक जस्टिस है, यानी कि पोइट का न्याय है, which means that a wrong must be punished, जिसका अर्थ है कि गलत काम करने वाले को सजा मिलनी चाहिए। In case of Maggie the conservative society forced Maggie to leave the city. Maggie के मामले में जो कंजर्वेटिव सोसाइटी है, रूढ़िवादी समाज है, उसने मैगी को शहर छोड़ने के लिए मजबूर किया। But the novelist freed the world from her. लेकिन नॉवेलिस्ट ने उसे दुनिया से ही निकाल दिया, उससे दुनिया ही छुड़वा दी, क्योंकि अंत में मैगी और टॉम की मौत हो जाती है। To some extent George Eliot has succumbed to the morality of the nineteenth century. कुछ हद तक जॉर्ज एलियट उन्नीसवीं शताब्दी की नैतिकता के सामने झुक गई। The novelist's moral sense compels her to punish both Maggie and Tom in the end. लेखिका की नैतिक भावना उसे अंत में मैगी और टॉम दोनों को सजा देने के लिए मजबूर करती है। But it has to be admitted that the punishment given to them by the novelist is more severe than their crimes. लेकिन यह बात माननी पड़ेगी कि नॉवेलिस्ट द्वारा उन्हें दी गई सज़ा उनके गुनाहों से बहुत ज़्यादा कठोर है। For this reason many critics have called this novel a flawed novel. इसी कारण बहुत से आलोचकों ने इस उपन्यास को एक दोषपूर्ण उपन्यास कहा है। The story of the Mill on the Floss focuses on Maggie.
The Mill On The Floss की कहानी मैगी पर केंद्रित रहती है। At the end of the story when Maggie and Tom are about to die, कहानी के अंत में जब मैगी और टॉम अपनी मौत के निकट होते हैं, Tom calls Maggie as he used to call her when she was a child. Maggie को टॉम उसी प्रकार बुलाता है जैसे वह उसे बचपन में पुकारता था। In a final embrace they both meet forever in the river Floss. और अंतिम आलिंगन में वे दोनों फ्लॉस नदी में सदा के लिए मिल जाते हैं। तो ये हमारी स्टोरी थी the Mill On The Floss novel written by George Eliot. I hope आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you. बने रहें SR Study Solution के साथ।